अलो एवरीवन वेल्कम बैक टू माई चैनल सेशन स्टार्ट करने के पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूले ना पूंट इसले क्लास में हमने पांट दीजित नंबर का परफेक्ट स्टार का स्क्रायर तुग्लाख निकालना जिखे से लेके 999 तक का स्कॉयर निकालिएगा ये जितने भी नमबर होते हैं ये सभी कितने डीजिट को होते हैं तो ये सभी के सभी 6 डीजिट को होते हैं कहां तकले होते हैं तो 317 के square से लेके 999 के square तकले जो number होते हैं वो कितने digit के होते हैं तो six digit का square root में आपको digit भी पुछा जाता है कि इसमें कितने अंको की संख्याएं होंगी तो digit निकालने के लिए हम लोग देखते हैं कि क्या-क्या होता है अगर आपके पास कोई number है अगर उसका root निकालने है उसमें root निकालने के बाद पुछ सके कि कितने digit का होगा ये कितने digit का संख्या होगा तो digit निकालने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा देखना पड़ेगा कि वो कितने उंको की संख्या है n जो है अगर n आपका n अगर sum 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 बीसम होता है मतलब odd होता तो n प्लस 1 बाइ 2 होता है example लिए हम लोग निकाल कर देखते हैं जैसे ये एक number है ये कितने अंकों किस अंखिया है तो ये कहिएगा सर 3-3-6 अंकों कि है इसका square root निकालेंगे तो कितना होगा था ये न कमानिया 6 जब भी odd होता है तो number of digit कितना ऊंकों Eld निकालने के बाद बाद कितना आएगा तो ये 3 को किसा या होगी यहां पर कितना होगा इसकार निकालने के बाद किसा क्या होगा talking जो है5 है एक मतलब होग और और नमबर के केस में क्या होता है नमबर अब डिजिट जो होता है वो क्या होता है एन प्लस वन बाई टू होता है कितना हो जाएगा पांच प्लस एक बाई टू हो जाएगा कितने उनको की संख्या होगी इसके स्क्राड निकालने का बाद तर तीन डिजिट की संख्या होगी क कि इतने डीजिट की होगे, तो three दीजिट की होती है, अब इस वाले में देखिए आपको क्या होगा, इस वाले में देख रहे होंगे कि आपको n का मान केतना है, तो कर यह का सरी यह जो संख्या है, जिसका रूट निकालना माया है, यहां तो 6 है, स्क्राइर रूट निकालने के बाद इसमें number of da which कितना होगा? is the square root निकालने के बाद इसमें number of da which is row n by two होगा, क्यों होगा n by 2? क्योंकि संख्या जो है यहां 6 औंकोपी है, लुट के अंदर जब इसका स्क्वारूट निका लेंगे ति यह एंदा क्योंकि जब भी सम संख्या होता है इवेन नंबर होता है स्क्राइब में जो नंबर ऑफ डिजिट होता है एन बाइटू होता है यहां देखें तीन तीन कितना राज सिक्स आ रहा है यहां भी कितना हो जागा एन बाइटू होगा क्यों होगा एन बाइटू क्योंकि इवेन न नमबर होता है तो इसमें number of digit जो होता है n plus 1 by 2 होता है 7 plus 1 by 2 होगा तो निकालिएगा तो कितना आएगा तो 7 plus 1 by 2 होगा आपको 8 by 2 मतलब 4 digit का होगा इसका square root निकालने के बाद कितना होगा तो 4, 3, 7 है यहाँ भी n कितना 7 है यहाँ भी number of digit निकालिएगा तो odd है और के case में आप क्या करते हैं इन प्लस वन बाई टू करते हैं जब कभी भी सेवें होता है मतलब और नमबर में है इसका स्कॉार रूट निकालिएगा तो वह चार डिजिट का होगा मतलब कहने का मतलब सेवें प्लस वन बाई टू मतलब चार डिजिट का होगा कितने अंको के होगी चार डिजिट का यहां निकालिएगा तो तीन तीन छे दू आठ है इन कमान क्या है आठ है और जब कभी इन कमान आठ का मतलब क्या होता है तो इवें नमबर सम संख्या है जब number of digit पुछा जाएगा तो वो देखे संख्या जो है क्या है कितने digit की है square root में अगर वो संख्या अगर even number में होगा square root निकालने के बाद उसमे number of digit जो होगा even number के case में n by 2 होगा और odd number के case में क्या होगा तो n plus 1 by 2 exam में बहुत important है यह बहुत पुछा जाता है इसलिए इसको ध्यान में रखिएगा अब हम लोग देखेंगे six digit का number जो होगा उसका square root कैसे निकाला जाएगा जैसे आपके पास यह है एक number जो six digit का है six digit का number कहां से start होता तो six digit का number start होता 317 से उपर होगा आपको six digit होगा अब इसी को आपको निकालना है तो कैसे होगा आपको चेक कीजिए जैसे यह कितने अंकों का है तो कहिए का सच छे अंकों का है हम लोग कैसे निकालते स्क्वाइर रूट निकालने वक्त तो हम लोग दो अंक अलग कर लेते तो 41 को अलग कर लेंगे 41 में भी हमको किस से लेना देना है तो इकाई अंक से, इकाई अंक पर क्या है वन, इकाई अंक पर वन कब आएगा, तो सर जब आपका इकाई अंक पर वन तब आता है, जब आपका जो संख्या हो, उसके अंक में वन रहा हो या नौ रहा होगा, तभी तो इसका स्क्वाइर करेंगे, तो वन आया ह होगा इसका निकालना पड़ेगा कैसे निकालते तो दो का जोड़ा बनाते हैं आपको किधर से बनाते राइट साइट से तीन ती आई आपको पूरा पूरा निकालना नहीं है आपको कितना आगया है कि मतलब 32 यहां पर जो डिजिट होगा क्या होगा 32 होगा और यहां भी क्या होगा 32 दो पॉसिबिलीटी है चाहे तो एंसर 321 या 329 अब आपको चेक करते हैं इसको जो लिख रहे हैं इकायां के बाद इसको क्या करते हैं एक बरहा के देखते हैं एक बरहा के करेंगा तो 32 में अगर 33 से गुना करिएगा तो कितना हो जागा 3 दुना का 6, 3 ती आई 9, 6 15, हाथ में 1, 3 ती आई 9, 1 10, 10-100 कितना आएगा? तो कहिए का सर, 1056 आएगा, अब अंदर वाला को तुलना करते, अगर अंदर वाला बड़ा, एंसर बड़ा, अगर अंदर वाला छोटा, एंसर छोटा, अंदर में कितना बच रहा था, 1030, 1056 से बड़ा है की छोटा है, तो कहिए का सर, 1056 से छोटा है, जब भी छोटा रहता ता एंसर क्या जाता है, तो एंसर उसकेस में सर, छोटा होला जाएगा, बड़ा होला है, नहीं, इसका स्कॉइर रूट निकाली है गते कितना होगा, तो कहिए गा सर, 321 आएगा, एक बार और बता देते हैं, क्या करते हैं, छे अंक वाले संख्या में हम लोग इकाहीं अंको तो अलग करते हीं, करते की किसका का स्कुरार को सब shutsता है उसको यह व्ल outrage देख लेते हैं पता चला कि आपको 32 यहाहां कितना पता चला थे रहा पर यहां कितना हो थाटीट्य घंवर 32 निक रहा एक रचिश थे रहता है कि काई अंग को छोड़के जो होताँ उसको एक वख या जाता हना तो यहां Tha22 सत Gomez दिये फिर गुना करते हैं गुना करने के बाद जो अंदर वाला रहता इसको तुनना करते अगर अंदर वाला एक जो गुना कर रहे हैं उससे अगर बढ़ा एंसर बढ़ा अगर उससे छोटा एंसर क्या आएगा छोटा ओला आएगा कि लिए देखते हैं next तेजी सी निकाली है दो अंकल लग किये 6 कब आ रहा होगा 6 कब आता है जब 4 रहता है का यह 6 रहता है क्योंकि 4 तेजी सी नो यहां पर भी तीन आया तब फिर जोड़ते हैं तो तीन तीन कितना हो जाता है 6 यहां कितना हो गया 2 और 8 कितने बार में लगेगा कितने बार में लगेगा तो चार बार में लगेगा तो तीन बार में लगेगा तो तीन बार में लगेगा तो कितने बार में लगेगा तो तीन बार में लगेगा तो तीन बार में लगेगा तो तो तीन बार में लगेगा तो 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 तीन बार में लगेगा तो तो यहां यहां हो जागा जी चर्द याई-बारा हाथ में एक अब तिर्छा-तिर्ची गुना कर लिजिए एक वचा लिज़िया तो जोड ली तिर्छा-तिर्ची कर लुजिए चर्द याई-बारा 3 त्याई-9 12-9 कितना हो गया 215 फेमं do 122 से बढ़ा है कि छोटा है तो 1122 से बढ़ा है एंसर क्या जाएगा एंसर जाएगा सर आपका बढ़ा वला जाएगा छोटा वला एंसर जाएगा नहीं इसी आइन के यहां से देखे 51 कितना है चाहर कर वाहँ का solids दू रहोगा ब् territorवा होताँ होता गता होता है प्रके बाद पर आठ याद नहीं ए तो दो आज बस गया आपको ये बच गया अभ इसको निकाल ली है आपको ते तीनहीं कितना हो जाएगा। तो अब यहां पर आपको लिख ना है तो लिख लीजे। इतने बार में लगएगा तो देखे नो बार में लगाइएगा तो नौ शक्तव सब्सक्टom35 20 60 62 हो जाता है। 10 60 था। 산ता हूं स्तान बार में नहीं लगा। कितने बार में लगेगा? आठ बार में क्यों कुछ जादा हो जादा यहां कितना हो जाएगा? Be 그게 38, और 58. 38, यहां भी कहा लिख दिंदे, 38 आप क्या करेंगे एक बार है क्यों गुश्ड़ा करेंगे, एक बार हो जो गुना कसे के छोड़ियगा तो कितना हो जाएगा एक आवन तो और अंदरवला कितना है 550lio 282 बना है 402 25二 182 वर फांच यह बना है इसायके सथ सब पांच 1045 जो है जो बड़ा रहेगा तैंसर क्या जाएगा बड़ा वला जाएगा फूटा वला नहीं यहां पर कर लिजिए एक कब आएगा इकाहियों कर जब वान रहा होगा चाहे नौ रहा होगा अब बच गया 1672 इसका निकाल लीजिए तो 1672 का निकाल लिएगा तो कितने बार में लगेगा चर्चुग का 16 यहां तो एड करके लिखता है 48 जो फटा निकेटिव आज जाता इसलिए जब नहीं लगता भागा तो जीरो लिखते हैं तो एक जीरो यहां भी लिखना पड़ेगा, यहां कितना आ गया जी, चालीस आ गया, और यहां भी कितना आ गया, चालीस आ गया, अब हम लोग multiplication कर लेते हैं 40 को 41 से गुना कीजिएगा तो कितना हो जाएगा तो 30 को गुना कर लेते हैं जीरो बिठा लेते हैं तो 4 एकम 4 चाचो का 16 1640 अंदर वाला में कितना है तो 1672 है 1672, 1640 से जादा है कि कम है कि जादा है answer क्या जाएगा answer जाएगा आपको सिर्फ बढ़ावला जाएगा तोटावला नहीं जाएगा चलिए देखते नेक्ष्ट आपके सामने ये केस सवाल आया 21 एक 9 कब होगा तो 3 रहता है सर या 7 जोडने प्रदस्पन है न अब बच रहा है कितना तो 1874 बच रहा है 1874 या तो 4 से भागा ले लिजिए तो 4 रहा चुका 16 274 हो जागा या 8 हो जागा अच्छा 4 बर लगाईएगा तो रहा चुका 32 300 सूपर चलिएगा तो 3 बार में लगेगा कितने बार में लगेगा 3 बार में लगेगा कुक traject करते अगा 84 रहता चार करते और में 32 एक चोल ≡ यहां तो कि यहां पहल लगोग यहां पर तτηन तेंस हो przedsiębior से कुल ही हो गए र servants पर लिए कैसे कुछ चसले चलिए यहां तर लिए और लेविए यहां त्रेसे नीचे में भी ऐक पर ताने QR गुना 43 को आप 44 से गुना कर लिजिए तीन चोग का 12 कैरी एक चचोग का 16 और बारा अठाइस एक 29 में दू चचोग का 16 दू अठारा कितना रहा है 1892 अंदर में कितना है 1874 ज्यादा है कि कम है चंप कम है 1892 से कम है जब कम रहे solids है तौए अब और अब यहाँ पर देख कर होंगा चाहे तो दूर आओगा चाहे तो क्या रहा होगा आठ रहा होगा वा दूदु बच रहें कितना यहां 2480 यहां यहां पर जूट के आता है आठ हो जाएगा अच्छा यहां पर 10 कर दी जाएगा तो ज्यादा हो जाएगा आच्छा इसको कितने से भाग लगाएंगे थेख किजिए बताईए तो कहिए हैं तो नो बर में लगाने कँए तो यह झाले जिए साथ क्योंकर 9 नेalg i at लिख देते हैं अब हम लोग क्या करते हैं कि एक बढ़ा को गुना करते हैं तो प्रती नाइन इंटू फ्यूटी की जिएगा पांस गुना करके तो एक ही जीरो तो चला रहा है नो पचे पैथालीस हाथ में चार नो पंचो कर बीस चार चौवीस हो जाएगा कितना जीगा जी 250 अब जग 5450 आ गया अंदर बें कितना है 2480 है चौबिस तो पलिष o चीचौवीस होई क्योबिसो पचास से बढ़ा है तो च्जोबिसू पचास से बढ़ा है ऐंसर क्या जाएगा बढ़ा जैका जब अंदर वाला बड़ा राएका तह एंसर जाएगा बड़ा जब छोटा होगा तो चार सो अंठानवे जाएगा ना कि 422 जाएगा यहां देख रहोंगे 5, 5 कब रहा होगा, तो 5 तो सर एक ही बार में होता है, कि क्यों लिकाइन पर 5 रहा होगा, इसका तो कोई जुरुआ भाई होता, नहीं है, 5 और 0 का तो होता, नहीं है, अब 27 था और यहां पर कितना था, 56 था, अब इसके कुन भाग लगाना है, तो 25 यहां हो जाएगा, 5, 5, 10 हो जाएगा, 2 हो जाएगा, 5 हो जाएगा, 6 का बार में लगेगा, सर्थ 2 बार में लगेगा, क्योंकि 100, 200 कितना हो जाएगा, 4 हो जाएगा, यहां कितना हो जाएगा, यहां तो और चेक करने का जूरत नहीं है, चेक कप करते हैं, जब 1 आई हैं, दो पर होता है 505 में कोई जंजट नहीं एप एंसर कितना जाइगा जी पांसो पचीश कर यहां भी देखिए तो यहां पांच यह की होता है 5 रहता है अभी 5 आयंगा ही कहीं कि बज गया कितना 29 सथर बज गया अब इसको लगा दीजिए तो यह इधर से लगाता है दोमका पेर बनाध़े 25 हो गा 15 हो गया पचा कितन आपको 4 बचा हो पांच 5वाओ दस हो गया। यहां कितना हो जाएगा पुर सीवेन, 0 हो जाएगा किया बार में लगेगा ते कही क्यों शाबण में लगेगा। कितना हो जागा, चार बार में, चरचुका, 460 हो जाएगा, यह हम आया कितना, तो 410 आ गया, एंसर कितना गया, तो 545, इसका एंसर कितना हो जाएगा, 545, चलिए देखते हैं, next, 3, 4, 6, 9, 2, 1, तो one कव आएगा जब एकायं पर one दाहोगा या nine लेहाँ बज गया कितना तो 3469 अभी इसको लॉंग डिविजन से कर लेते तो पचरे पचीश पच्रे 25 यहां कितना हो जागा पांच पांच दस हो जाएगा यहां ना कितना हो जागा 9, 6, 9 अगर 9 लिखेंगे तो 9, 9, 81 हो जाता यहां पर 981 हो जाता जादा हो जाता इसका मतलब 9 बार में नहीं लगेगा कितने बार में लगेगा यहां कितने बार में लगेगा तो कहीं आठ लिग दिया तो यहां कितना हो जागा तो 581589 चाहे तो 581 अंसर आएगा चाहे तो 509 आएगा अब चेक करना पड़ेगा एक बारा को गुणा करना पड़ेगा 58 को 59 सो गुणा करना होगा तो कर लेते तो 9872 हो जाएगा हाथ में 7 हो जाएगा अब तीछा तीछा तीछी कर लिजे गुणा तो 9 पचे 45 और 8 पचे 40 45 और 40 कितना हो जाता है पचासी और कितना हो जाता है तो पचिस औरनो कितना हो जाता है सर चोंतीस हो जाता है तो कितना हो जाएगा 3422 हो जाएगा अंदर में कितना है तो अंदर में कहिएगा 3479 है तो अंदर वाला 12 है बड़ा है कि छोटा है तो अंदर वाला बड़ा है एंसर क्या जाएगा अंदर वाला जब बड़ा रहेगा एंसर जाएगा आपका बड़ा वाला छोटा वाला नहीं आपको पांसो नौासी जाएगा देखते हैं नेक्स्ट अब यही है तो शिक्स का बार होगा जब जब है इकाई अंग पर चार रहा होगा चाहे इकाई अंग पर शिक्स रहा होगा अब 3794 को निकालना है तो निकाल देते हैं 3794 को निकालना है निकाल देते हैं कितने बार में लगेगा तो कहिएगा छे बार में लगेगा 36 हो जारा 36 हो जागा तो यहां बच जाएगा 1 यहां कितना हो जाएगा 9 यहां कितना हो जाएगा 4 6 6 कितना हो जाएगा 12 हो जाएगा लिख दिये एकसर और को किस से गुना करना थे एकसर को गुना करना बासर्ट तो एकम धू किर्था तीर ची कर लिजिए चे दूना का 12 अबारचे अठाड़ा कैरी वन चे चका चतिस एक से टिस तो कितना हो जागा तो कहिएगा सब 372 अंदर में कितना है 374 बढ़ा है कि छोटा है बड़ा बड़ा जब भी रहता आपको पता है कि क्या अंसर जाता तो बड़ा वाले केस में अंसर बढ़ा जाएगा छोटा नहीं अंसर कितना चल जागा छेशो सुल्लो हो जाएगा अब देखे नेक्स्ट यह वाला क्वेश्चन है चार कव आएगा चाहे तो दूर रहा होगा चाहे तो क्या रहा होगा आठ रहा होगा यह होगा अच्छा इसको भाग लगा हीए तो 60 12 जादा हो जाए तो होजयेगा । फिर्य होज़ेगा कितनों हो जाएगा तो चौर्द क्यातीन की मुले मिलिखंगे चर्सों और सो चल जा कितने बार में लिखना पर हैं बहुद दो तो 722 आता या तो 728 आता अब आपको चेक करना पर एगा बहतर को एक बरहा को गुना करेंगे तो कितना हो जागा तर्टी गुना करेंगे तो तीन दुना का छे सती आए 21 असाद दुना का 14 21 चोगदा कितना होता है 35 में 3 सत्सृत एंचास, अत्तीन, बाउन, गुना करने कितना जाएगा, अंदर में कितना आ रहा है अपका पास, बाउन, आ रहा है कि छोटा रहा है, अंदर वाला बड़ा है, एंसर क्या जाएगा, बड़ा जाएगा, आपका 728, आपका, यह है नाइन कब रहेगा जभी कायी यंग तीन रहावगा चाहे तो कितना रहाएगा साथ रहाएगा अद इसको बच रहाय एकत्रसो चोहत्र बच रहा है cos ुकि यहां कितना चार बनी आठाट इसलोग सुलोग हो जाएगा तो है है यहां क्यादा होिएक सा अचया हो अब आपको चेक करना पड़ेगा मिल्टिप्लीकेशन करके गोराशी में एक बरहा को गुना करेंगा तो ल्बिक कुणेगा और चौका चालीस फितना होगा, छार शॉटर के साथ लाइन सब देना जाएगा कि एन सर कितना जाएगा 843 जो ए आनके मैं लिए नीसमें दूंग किशाट लीने ना और आ divers या 9 आओगा अब जड़ा आपको 99 असी इसको किजिए गए तो 99 एक आसी वन नाइन नो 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 अठारा यहां भी 9 हो जाएगा जोड़ा के रूप में लिखाता है आएगा तो 80 आए गया यहां कितने बार में आयगा क्या रसनो नो बार में तो बहुत जादा आजयागा 99 अगर तो 20 देशना 0-100 कीजिए गा तो यह तो होगा नहीं नो बार में हो गया तो कितना जाएगा 99 यह भी कितना जाएगा जी 99 99 fuckin 99 hat 99 901 को 1 बढ़ा करीगा तो 100 हो जाएगा तो कितना सुझ Нथा एट जिरो है अंदर बढ़ा है जीरो जीरो वान यह किसका स्क्वार होता है यह 999 का स्क्वार होता है 999 का स्क्वार होता है यह कितने डिजिट तक देख रहे हैं लाश्ट यह देख रहे हैं इसके बाद जो होता है ना डिजिट च्छे से ज्यादा हो जाता है यह लाश्ट जो है 6 डिजिट का हम लोग देख अंक को अलग कर दीजिए फिर जो बच रहा उसको लॉंग डिविजन मैथट के दुबार निकाल के दो अंक निकाल लीजिए क्योंकि यहां पर तो दो अंक आएगा तो दो एंसर आएगा चाहे तो आपके पर के इसको कहता है कि जिसका मान ना निकले मतलब ये इसका बेल बीव कभी कंप्लीट ना निकले यह टर्म जो होता है लगबग लगबग 0 हो जाता है लगबग लगबग क्या होता बहुत कम होता है इसलिए हम लोग इसको neglect कर दिये बाइनोमियल एक्सप्रेशन जब करिएगा एक्स पलस एक पार वन बाइटू कीजिएगा यह बहुत लंबा जाता है हमको तो चुकि दो अंग से मतलब है इसलिए हम लोग इसको क्या करते है दो अंग तक ले निकालते है इसका निकालने का क्या तरीका तो अगर कोई नंबर करिया हुआ है अगर उसका आपको निकालना इन नंपरफेक्ट केस्कु करह एं जिसका मान पूरा-पूरा नहीं निकलता है कभी उसका अगर दोंतक्तhos निकालना हो अतकर कैसे निकाल लिये गा 시청 संख्या को करिश सोचिए क्या है उसमें क्या जोड़ कि या घटा के लिखा जा सकता है, अगर वो संख्या N जो है, अगर हम उसको लिख सकते हैं, X प्लस Y या माइनस Y, ऐसी न लिख सकते हैं, X क्या होना चाहिए, X ऐसा संख्या होना चाहिए, जिसका मान स्क्वाइर निकल सके, जिसका स्क्वाइर निकले, क्या निकले, स और वाई जोड़ाना चाहिए जोड़ा जाने वाला संख्या नदीक वाला नदीक में क्या जोड़ा जाएगा यह घटाने वाले संख्या यह घटाने वाला संख्या तो कि यह अप्रॉक्सिमेशन है अप्रॉक्सिमेशन के केस में हम लोग क्या करते हैं कि बहुत ज़्यादा दूर तक ले नहीं जाते हैं, कहने का मतब जैसे यह है, root 14 है, अब इसको सोचिए कि इसको कैसे लिख सकते हैं, आपके पास 2 meter देज इसको जान सकते हैं, या 16-2 लिख सकते हैं, या square root में किसको जानते हैं, 9 plus 5 लिख सकते हैं, अब दोनों लिख सकते हैं लेकिन कून बेटर होया चू़कि यहां प話 देङ रहें कि 2 ही घट रहा है यहां देख रहे है कि 5 जूर जूर रहा है अगर approximation लगा रहे तो यहा लेना है अगरच्णी है नदाँ है चया है तो जो नदिक में हैगा लेकिन बाद वाले होगा हो डि लगाक् rif gol lyens यूल गडानना व्यासा चैजोडने गटने वाला लीखिये जो नधिक और का एक्स के रूप में ऐसाılar लीखियों इसका मान आप जाने हैं क्या फॉर्मूला देख रहे होंगे यहां लिखे तो यहां x लिख रहर Two – X, hood x कमाण निकलेगा तोम नो raune x कमाण निकलेगा इसलिए हम लोग x को ऐसा लेंगे जिसका मान हम लोग जानते हैं ऐसा नहां लेए जिसका मान जानते नहीं Colon बिंटर आएगा तो किया होता है नीचे में क्या लिखते हैं कि रूट एक्स केतना होता है अब गहता है तो कि इतना होता है चार होता है यहां कितना है गा यहां कितना दौ आएगा है ऐस्कार रूट टोल्हक कहा पर टाएंट क्टा आा चार आटा दू दू क्या कट गया जब peripheral गालिया और फोर सब्सक्राइब का मतलब होता है किद्ट बेंट इसका किम दूबाइंट है और यहां कितना जाएक इस pupil का कि तो भी आएगा 3.74 देखरोंगे बहुत क्लोज मान आ रहा क्या रहा बहुत नजदी कम आ रहा हमको तो दो ही अंक तक लिए मतलब है आप किसी भी नंबर का आप स्क्वाइर रूट निकाल सकते है जो नन परफेक्ट रहता है जिसका मान निकालने में दिक्कत होता है उसको कैस निकाल सकते है? उसको आप निकाल सकते हैं एक्रोक्षी मेशन में ऊधर्क कि द्वारा कोई पूछे का कि कि यह मने जाएगा तर् 2 रुट थर्टी सीक्स प्लस वाई कितना है वन है ब提बक हो जाएगा यहां कितना IgA1 by 2 हो जाएगा यहां कितना हो जाएगा रुट 00 alg shown मारा सीवाह स्बाइ बारा वं बाई राट कितना हो जाएगा जैगा टूलाइक नहींระ O भाराथे 96.08 होगा, कितना हो ज़ेगा, 6.08, calculator के थूप भी निकाले गा, 6.08 ही आता है, calculator से भी निकाले गा, तो आपको आता है, 6.08 ही आता है, कितना था 6.08 अगर बात करें चार उंको में इसको लिखेंगे तो 27 और भी निकलते ही जाता है तो देखरोंगे कि दो अंग तक अग्जेक्ट आ रहा है और आप 64 में से 3 घंग्ट आइए तोझीक है तो रूट अंडर चौन सवर्ड ही जाइगा और यहां चूपि माइनस प्रूर माइनस लिखें तो य आपका तीन है फिर करना हो जागा और चौन सब्सक्राइब तर फोल यह कितना हो जाएगा एथ माईशी बता नोज हो जाएगा अब आठ घटा अना तो घाटा χोते हैं तीन कितना हो सेखते कितना हो जाएगा लगा एक बार में लगांगे तो प्वाइंट लगा बट feeling तो लेखंगे पिर बच जागा 14 और 0 14 और जीरो जागा तो शोलह चानवे सुलह सते 112 एकसो अठाए एट में से 018 घट आएंगे ते कितना जागा सेवेन पॉइंट यहां पर बढ़ेगा जी रोग दस में साड़ गया दूर नौ में से गाट शेवेन पॉइंट टु आएगा अच्छा कैलकुलेटर से निकालते हैं ते कितना रहा आए calculator से जब निकालिएगा calculator से निकालने पर आपका answer जो आता है लगभग में यही आता है कितना आता है 7.81 के करीब आता है calculator से निकालिएगा तो कितना है गाए 7.81 देखने को बहुत close आ रहा है यहां 7.82 था यहां कितना है 7.81 कैलकुलेटर से भी सेम ही आ रहा है चुकि एक्जक्टर मान तो निकलता नहीं है इसका इतो निकलते ही जाएगा भैलू निकालते जाएगा यह कभी भी खतम नहीं होगा इसलिए हम लोग दसमलों के दो अंग तकले निकाल के छोड़ देते हैं अब जैसे 99 है तो 100 में से एक घटाना असान हैगा जोड़ के लिखे निकाल लिए गाते एक आशी मोनीज जो न पढ़ेगा ज्यादा दूर हो जाएगा तो 100 माइनस कितना लिखना पड़ेगा अब क्या हो जाएगा रूट 100 हो जाएगा यहां पर माइनस यहां लिखते हैं यहां भी क्या लिखते हैं अब फिर ऊसके बाद ह्यां दस हो जाएगा मैनस बटा टूइन टेन हो जाएगा एक बटा बीस हो जाएगा और एक बटा 20 घटा लिजीय तो 10 तो टासमाइनस 20 निकाल辦法! तो पॉइंट 05 हो जागा घटाएंगे तो कितना हो जाएगा तो 9.95 आइगा 9.95 कैलकुलेटर से निकाल लिए गा तो कितना जागा तो आप जब एक्स्पेंड कीजियेगा इसको यह आंगे तक ले जाता है क्योंकि हम लोग दो ही अंक ले लिखने इसलिए अग्यक्ट नहीं आ रहा है हम जानते कि इसका मान कभी भी निकलेगा नहीं इसलिए हम लोग दो अंकों में निकलते हैं जैसे रूट 2 हो गया रूट 3 हो गया रूट 5 हो गया रूट 7 हो गया इसका मान नहीं निकलता है कभी भी जैसे रूट 2 का भी निकालना आपको तो निकाल सकते हैं जैसे कोई कहें कि रूट टू का निकाल के देखा ये तो कैसे निकालते हैं हम लोग पढ़ें रूट टू का निकाल के देखा देते हैं कैसे निकालिएगा तो रूट टू को निकालिएगा एक प्लस एक कि चार माइनस जो है एक प्लस एक से निकालिएगा नदिक होगा यहां पर रूट न हो जागा गो की प्रू सब्रकून को जादा याल्कुलेटर से भी निकालते हैं निकालने के लिए निकालने के लिए ने, इसा 2 जाधा हो जाद में, वन घटा रहे, तो वन ही न घट रहाता है। जो कम घटे या जूटे उसी को लिखा जाता है. वन प्लस टू नहीं लिखेंगा, क्योंकि टू हो यहाँ, चार माइनस एक, एक तो कम है दू से, लिख दीए है, चुछ कि चार यहाँ हो जाएगा y cm1 है चार दूना का 8 हो जाएगा 4 पच्चे 20 हो जाएगा से कितना हो जागा तो 1.75 कल्कुलेटर से भी निकालते हैं तो सेम यह आता है कितना आता है तो 1.2 आता है यहां पर 1.73 है यहां पर कितना रहा 1.75 बहुत नदिक आ रहा है आता है तो 1.25 का निकालना है तो कैसे निकालिएगा एक सो पचीज का निकालना तो 121 प्लस चार कर दीजिए नदिक है कि को माइनस से कीजिए तो ज्यादा हो जाएगा 121 के बाद आ जाता है आपको 12 का इसकार 144 144 में सापको घठाना पड़ेगा 19 अब ने 125 आगा तो 19 ज्यादा है चार कम है यहां पर हो जागा रूट अंडर 121 प्लस वाई का मान 4 है तो चार लिखे चुकि प्लस है तो प्लस लिखे तो इंटू रूट अंडर यह वो 121 आया अ निलते हैं कितना अगराई दोबटा 21 जागा तो बटा 11 हो जागा ऑट गागा निल्लू में 11 से भागा ने लिखे तो 50 ए तो हमें कि यहां पर लग एगा कम 11 हो गया फिर हो घया इन जीरो जागा ती गारा अठे अता дев morbक्रान कितना हो जागा 208 हो जाएगा रूट अब तक ले जाता है तो देख रहोंगे कि दो अंक तक ले दम एक्जेक्ट आ रहा है कोई कोई में एक अंक आंगे पीछे हो रहा है एक अंक से लेना देना नहीं है अब जैसे 200 है इसको कैसे निकाल लिए अगर 200 रहेगा तो बता यह प्लस चार कर देने क्योंकि ठोधा चूँआ का स्कॉर की जिए तो निकाल प्लस चारण रहेगा ऑंड़ का स्कार कीजिए तो दोशों पाचीस होगा है तो फचीस में है पड़ेगा ज्चीस घताण पड़ेगा ज्यादा दूर हो जाना एक्साइफे हो गया यहां पर बताए हो जाइगा कितने है। रुटi 164 कैतना हो जाए गाटे का यहां कितने हो जागा टे각म सबंगा तो दस में साथ से भागा दिये थे एक रहा फिर 13 हो गया तर्च से केЩगा तो तो 14.1421 आता है देख रहोंगे कि दसमलों के बाद एक्जेक्ट दो अंक यहां मैच कर रहा है तो कुछ-कुछ में दम एक्जेक्ट मैच करेगा कुछ-कुछ में एक दो अंक आंगे पीछे हो सकता है उससे कोई खास परभाव परता है नहीं नहीं गयर कि दो थार करक्ता है कि प्रद्शाय सब्सक्राइद सब्सक्राइद अबसेता है है लिग दिये तो इंटू रूटेज दूसर चापन हो जाएगा अब बताइए कितना हो जागा तो इसको भाग दीजेगा तो कितना जाएगा तो 16 जैगा चुकि लगे गा नहीं तो फॉइंट लगा एं, 32 ती ही 96 हो जाएगा, 110 हो जाएगा, एकसो चालीस हो जाएगा तो 32 चुक का कितना ओरता है, 128 लग जाएगा, सुल्ला पॉइंट कितना हो जागा 3,4 होगा calculator से भी निकालियेंगा तरक कलिकलेटर से आपको निकालियेंगा तरक आएगा सुल्ला पॉइंट 3,4,0,1 देख रहोंगे कि बहुत close है यहां एंसर भी बहुत close है 16,934 है है से 440 है यह तो जानते हैं कि 441 के नजदीख है क्योंकि एक ही घटा आना पड़ेगा बाकी वाला में तो प्लस करिएगा तो 400 प्लस 40 करना पड़ेगा ज्यादा हो जाएगा 441 माइनस 1 क्योंकि y कमन 1 है 2 इसको भागा दीजेगा तो नैसे अब माइनस की लिए तो 10 बन गया भी नहीं लग लगा तो जीरो लिखे तो सो बन गया तो 42 दूना का कितना होता है चोरासी टीज में से घटाएंगे कितना हो जाएगा ते 20 दस्वम्ल हो जाएगा नाइन एक चैलकुलेटर के थुरू निकाल लिएगा तो 20 दस्वम्ल होता है नाइन से देख लोगे कि बहुत नदिक फाइट आ रहा है यहां पे बहुत न दिखा यहां भी बहुत लोग है इसका मतलब दो औंकों तक निकालना होगा तो बहुत क्लोज इंसर आएगा चाहे तो एक ज्चर्थ आजएगा चाहे तो बहुत क्लोज आएगा जो भी ओप्शन में होगा मान लीजे कि आगर बीज़ा नाइन अब हम लोग देखेंगे कि पॉइंट वाले में क्या देखेंगे पॉइंट वाले का कैसे दसम्रों निकालते तो देखेंगे क्या होता पॉइंट वाला में लेखंग दुअ के लिए एक लिखें पूरे निकले गाते कितना आएगा तो जी कहीं दुवन बैटा के तना जीगा दस इसका मतलब क्या हो जागा एक बाटा यहां अगर देख रहेंगे कि दो और को फॉइंट जो है एक पाँट पर निकालनेगे सरे डोग पेर रहेगा पॉइंट के बाद इवे नंबर में इवेन ही नंबर में होना चाहिए तो दो गो जो रहेगा है तो इस्वाइर डूट निकालिएगा तो वह कितने में कि पॉइंट के बाद 4 आपके पास है इसे सब्राइगा यह क्वार्ट होगा यह इसर पॉइंट के बाद 4 आट जब भी रहता है यह convert होके आएगा सर 10 अंक के बाद 2 आंक आएगा हम लोग क्या करेंगे कि दाएंगोर से 2 आंक लिखके 10 अंक लगा देंगे क्योंकि 4 जो होगा वह 2 में convert हो जाएगा और रहता तो बन सकता था कहिए का नहीं सा और वाला नहीं देगा कभी भी क्योंकि यह निकालना रहता तो आपके लिए दिक्कत हो जाता यह कितना हो जाता अगर कभी पूछ भी दिया तो अभी बता ही है नन परफेक्ट एस्कायर का कैसे निकाला जाता है तो रूटेन कमान लिख देंगे भाग देंगे चार से आपसे क्या पुछा जाएगा असानी पुछा जाएगा आपसे ऐसे पुछा जाएगा पॉइंट वान से अब देख रहोंगे कि सुल्ला कमान जानते हैं चुकि 10 हमल क्या कर देंगे 10 हमलों देदेंगे लिए तो इसको देखिए कैसे करेंगे यह सब्सम्लों के बाद क्या आंक है तो दो आंक है इसका मतलब सर जो दस एक कितना आंक आएगा तो पहले 1444 को निकाल लीजिए 1444 का स्कायर रूट निकालने के लिए आपको बताया थे आपको सर सर और छार रहे गाता सर 2 आएगा या कितना आएगा तो चोड़ा रहे गाता कितना रहता थे ने तो इसको तो कोई दिकती नहीं है 32 आएगा या 38 आएगा चुकि एक पार हा करता है तो 3-4-12 नियुल के बाद है 3-4-12 अनदर में कितना है 14-12-12 सब बड़ा है एंसर क्या जएगा बड़ा ओला यह एंसर 38 तब ना आता जब यह पूरे 1444 रहाता लेकिन तो यह पॉइंट में है थे बता यह दू अंक कितने में कर दिए इतना ही लाइट साइट साप दसंब्लों लगादीजिए इसका मतलब दसम्लो के बाद क्या अंख दू अंख थे राइट साइड से क्या अंख के बाद दसम्लो लगेगा तो एक अंख के बाद 7-9-2-1 ही न निकालना इंपोर्टेंट है तो 7-9-2-1 निकाल लेते हैं इक अंख 1 है तो 1 कब आएगा जब 1 रहा होगा या 9 रहा होगा 79 है तो किसका स्वाइर से छोटा है तो कहिए अंशर क्या जाएगा बड़ा ओला जागा ना की छोटा ओला इसका मान तो 89 तब न आता जब 7-9-1 है तो चुकि दसमलो है तो दो अंख के बाद रूट के अंदर दो अंख है तो रूट चूटेगा तो एक अंख में कनवर्ट हो जाएगा हर दो जोड़ा एक में होगा एक अंख के बाद देंगे तो कितना जाएगा 8.9 आ जाएगा तो यहत्से तो कितने में उवक अंख कर अंख बाद अगर होगा तो दो अंख लोगे बाद देndखात फहले सरा में करन दिया 154 का निकाल लीजिए ले कितना हो गांट चार कब रहेगा चाहे तो दुर रहा होगा चाहे तो एट रहा होगा 12 12 जादा और 12 12 जादा गरागी तो 132 अंदर वहको पचीजार 15 मतब छोटा है एंसे कि इसका जाएगा एक सो बारत तम न जाता ये जब दसमलोग में नहीं था लेकिन दसमलोग के बाद चार अंक है तो डसमलों के बाद इधर क्या अंक है तो दूंक है गा, 1 अंक, क्या बैठा देंगे, कितना यांसर जाएगा, तो 1.12 है कि इसका निकाल लेते एक तालीस एक सट सोलना का इसका देखिएगा तो छे जब चार रहा होगा या सिक्स रहा होगा यहां चार सो सोलना है है तो इसकाई कीजएगा तो चार सो एक तालीस ज्यादा रहा थNow भीस होगा यह चुक्य और लेडि परहा दिया आपको स्काई कालंसट एक बढ़ा के गुना ग्याकी rat के गए 11 का फियाए डिया हो सब्सक्राइब कि इतना होता है तो अगर 4 अंक है तो 2 में कनवर्ट होगा 6 अंक है तो 3 में कनवर्ट होगा अब यहां देख रहोंगे कि देखिए यहां भी देखें 2 दो 4 6 हम बताएं थे कि यह तभी माननी के लिए का जब क्वाइंड के बाद जो संख्या होगा वह डू अने। वोगा क्वाइंड हूगा यहाँ बताएं protegम के बाद फार और स्वंप्पल्द आख कितने अता है तो दुट शुव छाव हो करते हैं लेकिन को ihr Link लगाना है कितने के बाद य॥ा न पड़ेगा एक और ओने आपर ऎनक है नहीं आप क्या कर देंघya कितना जेका match-0 रो एक ग剛剛 भें अभी तीन तकल पहुंचाना इसको एक और जीरो लिखें एक और जीरो लिखें फिर इसके बाद क्या कर दिया दसमलब इठा दिये अभी यही था तो देखीए हैं दो दो च्ञव आठा ऐते का हमकंवाट होगा एक, दो तीन, जाँव दू साभागे दे दिये तो चार दों मैं कन्वाट हो जगा धूब सोपचीज जानते किसका होईल रूट होता है तो दूसर पची जानते सर्फ 15 का, तो लिखे भी करते, लेकिन 4 अंक बनाना है न, एक 0 और, एक 0 और, अब क्या है कर देंगे, दसम्रों ली देंगे, एंसर कितना हो जागा, 0.0015, अब यहां देखिए, एक हो ए, यह एक बनेगा, यह कितना बनेगा, एक बनेगा, और यह एक आएगा, और यह भी कितना हैगा, एक, तो कितना अंक होगा, तो सर्फ 5 अंक के बाद, दसम्रों बैठेगा, 3, 4, 5, अब 289 किसका स्कार रूट होता है, तो 289 सतरह का होता है, सतरह तो लिख भी करते हैं, लेकिन 5 अंक बनाने के लिए, तो 3 गो 0 देना पड़ेगा, फिर क्य पान्च जा गरेखा, 1, 2, 3, 4, यहां पर कितना होगा, पांच, कितना होगा, तो सर्-फ तो-चेज़ों एक, चुदका निज़ों, बना ड़ेखा, 2, 3, 4, 5, 1295 किसका होता है, तो बार्व सो पचीश किसका होता है, तो सर्-ए-पांच रहाओगा, तो सर्-3 आजागा, तो प कि अधे और पॉइंट जिरो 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 प्री फाइफ ए यहां दो यहां दो यहां को कंवेट कि ते एक यह भी एक में कंवेट हो जाएगा और यह वह सब तीन अंक के बाद लिएगा 964 कर निकालिए गया तो कितना है गाता है जानते हैं कि चारत जब रहता है तो दूर होग आठाओ अच्यादक जैन्फे से बड़ा है तो नहीं होता क्यों क्यों क्या यहां क्लिखना तीनक लिखना आते एक और जीरो विठाएंगे ता तम रखी नग मनेंगा अब यहां है एक कि Am ii c довольно बॉल्बN gleich कि इंसको के लिए इन रहा होगा s St.. के लिए के बाद बैठेखा चार रहा है, लिए पेले आसरे ज्यादा हो रहा, एक के ले आगा 111 घैना रहा 10 गुनाई गाला किजिएगा तक इतना होते हैं110, अंदर वाला कितना है 104, 104 क्या है 110 से छोटा है, अंसर छोटा होला जाएगा, एकंफो दूर आएगा, एक सो दूर तो लिखे बे करते हैं लेकिन चार अंग के बाद दसमलो बैठेगा तो एक और जीरो बैठाना पड़ेगा तो 0102 देखने होंगे कि आज के क्लास में हम लोग इने दसमलो वाला सीखा, नन परफेक्ट स्क्वाइर सीखा, पाथ डिजीट का पहले ही हम लोग दिएगा, थैंक यू बेरी मुच